Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये करते ही आपके स्पेसिफिक Person Ke Pass आपकी डेस्परेट एनर्जी पहुंचती है। आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में जानेंगे कि जब हम अपने स्पेसिफिक Person को मैनिफेस्ट करते हैं ना, तो वो इंसान हमसे और ज़्यादा दूर क्यों होने लग जाता है। कई बार आप नोटिस करोगे कि आप टेक्निक तो बहुत पावरफुली फॉलो कर रहे हो, सारे स्टेप्स को भी अच्छी तरह डन कर रहे हो, बट फिर भी अचानक से क्यों आपका स्पेसिफिक Person आपसे दूर होने लग जाता है। दरअसल इसका रीज़न सिर्फ ये रहता है ना कि आपके स्पेसिफिक Person Ke Pass आपकी डेस्परेट एनर्जी पहुंचती है। तो सबसे पहला पॉइंट, जब आप अपने प्रोसेस को डन कर रहे हो, अपने स्पेसिफिक Person को मैनिफेस्ट कर रहे हो ना, तो आपको कभी भी अपने स्पेसिफिक Person को याद करके ना रोना नहीं है। जी हाँ, अगर आप कभी भी अपने स्पेसिफिक Person को याद करके अगर इमोशनल हो रहे हो, रो रहे हो, बहुत ज़्यादा दुख अपने भीतर फील कर रहे हो, अपने हार्ट चक्रा में एक हैवीनेस को फील कर रहे हो ना, तो समझ जाइए कि ये डेस्परेट एनर्जी सिर्फ आप नहीं फील कर रहे हो, आपका स्पेसिफिक Person भी फील कर रहा है। और जब ये डेस्परेट एनर्जी आपका स्पेसिफिक Person फील करेगा ना, तो वो इंसान आपके क्लोज नहीं आएगा, बल्कि आपसे ना और ज़्यादा दूर होते जाएगा। तो याद रखिए, आपको कभी भी उस इंसान को याद करके ना बुरा फील नहीं करना है। और दूसरा पॉइंट, अगर आप हर वक्त अपने स्पेसिफिक Person के पीछे पड़े रहोगे ना, मतलब उसे ऑनलाइन चेक करते रहोगे, वो कहाँ जा रहा है, क्या कर रहा है, इस तरह की खबर उसकी दूसरे लोगों से लेते रहोगे ना, तो भी आपके स्पेसिफिक Person Ke Pass आपकी डेस्परेट एनर्जी पहुंचती है। जब हम इस तरह की चीज़ों को फॉलो करते हैं ना, तब हम अपने प्रोसेस पे ट्रस्ट नहीं कर पाते और हम यूनिवर्स को क्या बताना चाहते हैं कि यूनिवर्स हमें आपके प्लान पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, हम अपना प्लान अपने तरीके से फॉलो करेंगे। यहाँ तो आप टेक्निक तो कर ही रहे हो, पर उसके अलावा जब आप इस तरह की चीज़ों को डन करते हो ना, तो क्या होता है कि आपका स्पेसिफिक Person आपसे दूर होने लग जाता है। तो आपको अपने प्रोसेस में इस तरह की गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है। और तीसरा और पावरफुल पॉइंट, कई बार हम अपने प्रोसेस को तो फॉलो करने लग जाते हैं ना, पर उसी प्रोसेस पे हम डाउट करते हैं। जी हाँ, अगर आप अपने स्पेसिफिक Person को मैनिफेस्ट कर रहे हो ना, तो 100% फेथ रखिए कि आपका स्पेसिफिक Person आपकी लाइफ में ज़रूर आएगा, ये मैनिफेस्टेशन ज़रूर पूरा होगा, आपकी विश ना मैनिफेस्ट होगी। अगर इस तरह की फीलिंग आप अपने भीतर रखोगे ना, तो आपका स्पेसिफिक Person आपकी लाइफ में ज़रूर आएगा। आपको ज़रा भी अपने भीतर ये डाउट नहीं रखना है कि आपका स्पेसिफिक Person आपकी लाइफ में अब नहीं आने वाला, सिचुएशंस बहुत ख़राब है, वो इंसान आपसे बात नहीं कर रहा, अब कुछ भी पॉसिबल नहीं है। अगर ये फीलिंग आप अपने भीतर फील करते रहोगे प्रोसेस को फॉलो करते करते ना, तो वो इंसान ना सच में आपकी लाइफ में नहीं आएगा।
याद रखिए, जिस चीज़ पे हम बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं और उसके लिए बहुत सारी टेक्निक फॉलो करते हैं ना, तो वही चीज़ें हमारी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाती हैं। आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं रखना है कि ये इंसान आपकी लाइफ में नहीं आएगा, क्योंकि अगर ये डाउट आपके भीतर रहेगा ना तो ये डाउट ना कभी ना कभी मैनिफेस्ट हो जाएगा। इसलिए इस तरह के डाउट को अपने भीतर से निकाल दीजिए। वो इंसान आपकी लाइफ में आएगा, ये फीलिंग को पकड़ के आप अपने प्रोसेस को फॉलो कीजिए। और जब ये स्ट्रॉन्ग फीलिंग आपके भीतर बिल्कुल पूरी तरह से बस जाएगी ना, तो वो इंसान आपकी लाइफ में ज़रूर आएगा। यूनिवर्स आपके विश आपको ज़रूर देंगे। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.